को तो आपको बश पाँच से दस मिनिट के जोटे जोटे वीडियोस मिलेंगे और इन वीडियोज को लगातार देखकर आपने इंग्लिस को बहुत अच्छा कर सकते हैं दोस्तों आज की किलास में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज है डे नाइन और आज की किलास में हम बात करने वाले हैं इंग्लिस लेंग्वेज का एक मैजिकल वर्ड है जादूहरा सब्द है जब हमारे लोग हमारे लिए कुछ करते हैं तो हमें बदले में उन्हें थेंक्यू जरूर कहना चाहिए और आप बोलते भी होंगे दोस्तों लेकिन अगर हम चाहते हैं कि इस थेंक्यू का प्रभाव ल हैं जिनको बोला जा सकता है जिनसे आप सुनने वाले पर बहुत अच्छा effect बहुत अच्छा impression डाल सकते हैं दोस्तों सो आईए शुरू करते हैं आज की class आज हम बात कर रहे हैं थेंक्यू कहने के कुछ बहतरी न तरीके में आपके साथ share करने वाला हूँ आप बोलते रही ये लोगों को thank you, लोगों का आभार व्यक्त करते रहिए, लोगों के जो आपके लिए काम करते हैं, आपके लोग जो काम करते हैं, जो अन्जान लोग काम करते हैं, दूसरे की मदद करते हैं, छोटा सा छोटा कोई भी काम लोग हमारे लिए करते हैं, तो आप बदले में thank you ज कि किस काम के लिए धन्यबाद तो आपको याद रखना है कि thank you के सांथ for लगा करके जो भी क्रिया जोडनी हैं आपको उसके सांथ आएंज जुरूर लगाना है जैसे आपको कहना है यहां आने के लिए धन्यबाद तो आपको कहना पड़ेगा thank you for coming here, thank you for coming here, thank you for doing this work इस काम को करने के लिए बहुत बहुत धन्यबाद, thank you very much for this advice इस advice के लिए सला के लिए बहुत धन्यबाद, तो दोस्तों अगर फोग के बाद में कोई वर बाती है तो आपको उसमें आइंजी लगाना है, इस बात को ध्यान देना पड़ेगा मुझे सूचना देने के लिए धन्यबाद, ऐसा कहना है अगर तो कहेंगे आप thank you for informing me, informing me कहना पड़ेगा दोस्तों next bird है, thanks, यह देखी दोस्तों बड़े कमाल के bird है, thanks, thanks a ton, thanks a million, thanks a bunch अपने हमुम्र जो लोग होते हैं, या जो आपके ऐसे लोग हैं, जिनके साथ आपका जो relation एक प्रकार का कहना चाहिए के informal type की situation होती है, आपके हमुम्र लोग होते हैं, तो उन लोगों के लिए आप इस तरह के bird use करें, thanks आप उनको thank you बोलें, WhatsApp पे, Facebook पे, Instagram पर जब लोग आपको किसी चीट के लिए अच्छा कहते हैं, आपको किसी प्रकार की आपको help कहते हैं, तो आप इन words को उनके साथ बोलिए दोस्तों, इसका effect बड़ा अच्छा लगेगा, आपको कहना होगा, thanks, thanks a ton, मतलब इसका basic हरते हैं दोस्तों, ton, ton का आप जानते हैं हैं दोस्तों, दस क्यूंटल होता है, मतलब इसना बहुत ज़्यादा आप उनके चाहरा हैं, कि आपका इतना ज़्यादा बहुत ज़्यादा धन्यबाद, thanks a million, thanks a bunch, यानि बहुत ज़्यादा धन्यबाद जब करते हैं, तब हम इस तरीके word जो हैं, वो हम यहाँ पर सीख रहा हैं दोस्तों, यह word है, words can't describe how thankful I am, अब आप अपना यह कहना चाहरा हैं, कुछी ने आपके लिए बहुत ज़्यादा मदद की हैं, कि मेरे पास सब्द नहीं है, मैं किस तरे से आपका धन्यबाद कहूं, मैं आपका बहुत आभारी हूँ, आपने मेरी बहुत ज़्यादा मदद की है, सब्दों में मैं इसको कैसे ब्यक्त करूँ, तो आपको दोस्तों कहना चाहिए, words can't describe how thankful I am, सब्दों के द्वारा नहीं कहा जा सकता, सब्दों से ब्यक्त नहीं किया जा सकता, कि मैं आपका कितना आभारी हूँ, मैं आपका कितन कितक हूँ, मैं आपका बहुत thankful हूँ, please accept my best thanks, किरपया मेरा अच्छा वाला thanks, सबसे अच्छा धन्यवाद जो है, उसको आप सिवकार करें, thanks a ton for helping me a lot, मेरी इतनी ज़्यादा मदद करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, इस तरह के word दोस्तों हम तब ही उस करते ह है, तब हम उनके बहुत ज़्यादा आवारी होते हैं, हम उनका बहुत ज़्यादा आवार करना चाहते हैं, so only a single word से thank you कहे के काम नहीं चलाया जा सकता, हमें कुछ अच्छी तरीके से बोलना चाहिए, words can't describe how thankful I am, इस तरह के कुछ sentence आप बोलेंगे तो बढ़ा अच्छा किया, आपके लिए कुछ किया, तो आप कहेंगे I really appreciate it, मैं बास्तम में इसकी बहुत प्रिसंसा करता हूँ, आप बहुत प्रिसंसा के हगदारें आपने बहुत ही अच्छा कारी किया है, आपने मेरे लिए बहुत कुछ किया है, तो आप कहेंगे I really appreciate it, you have made my day, किसी ने आपक my day, you are great, you are great, आप महान है, I am in your debt, I am in your debt, मैं आपका कर्जदार होगा या आपने मेरे इतनी मदद की है कि only thank you से नहीं दोस्तों, अब आप सोची जब आप इस तरह का बड़ बोलेंगे only thank you कहकर तो हम normally एक उप्चारिकता होगा या आजकल thank you कहने की, लेकर बास्तम में हम कि का अच्छी परकार से धनवाद करना चाहते हैं, तो जो आप बोलेंगे I am in your debt, मैं आपका कर्जदार हूँ, आपने जो मदद की है मैं thank you कहकर कि उसको नहीं उतार सकता, तो आप कहेंगे I am in your debt, and the next word is you are the best, you are the best, thank you so much, thank you so much, you are an angel, you are an angel, आप फरिस्ता हैं बिलकुल, आप जो हैं बिलकुल फरिस्ता हैं, आपने बहुत ज़्यादा मदद की है, you are an angel, I don't know how to thank you, मुझे नहीं मालूम, मुझे समझ में नहीं आ रहा है, मैं आपकी मदद कैसे करूँ, तो दोस्तों हैं बड़े बहतरीन आइडियाज हैं, आप बोली हैं लोगों को, you are the best, thank you so much, you are an angel I don't know how to thank you, and the next word is, that's so kind of you, कितना अच्छा सब्द हैं दोस्तों, यह जब आप लोगों से बोलते हैं, तो सुनकर बड़ा अच्छा लगता है, that's so kind of you, आप कितने दैलू हैं, आप कितने अच्छे हैं, I can't thank you enough, मैं आपका प्रयाब धन्नबाद भी नहीं कर सकता, all my love and thanks to you, म प्रयोग करते रहिए, पर thank you बोलने में कुछ नए-नए सब्दों का प्रयोग करके बोलते रहिए, ताकि आपकी English language में एक impression आए, एक effect आए, और पूरे confident के साथ दोस्तों, जब आप इन सब्दों को बोलेंगे, तो आप देखिए, बड़ा गजब का एक communication में एक strongness आती है, सुनने वाले को बड़ा अच्छा लगता है, जब आप किसी को कहेंगे, that's so kind of you, thank you very much, thanks a ton, thanks a million, तो दोस्तों ये words जो है, magical words की तरह होते हैं, तो दोस्तों आप लगातार इस तरह के सब्दों का प्रयोग करते रहिए, और सीखते रहिए मेरे साथ, रोज रात को ठीक 10 बज पर मिलते रहिए, कल फिर मिलते हैं दोस्तों, thank you very much,